विदान सभा उप्चुनाव को लेकर प्रेमचंद गुड़्दू ने सावेर में दुआ धार प्रचार की शुरुवात की जी हाँ, मधिप्रदेश में होने वाले हैं विदान सभा उप्चुनाव सावेर में भी इसकी जलक देखने को मिलेगी क्योंकि सावेर सी पर भी चुनाव होने हैं सावेर विदान सभा में उप्चुनाव की तैयारी कॉंग्रेस प्रत्याशी प्रेमचंद गुड़्दू ने कर ली है उन्होंने ग्रामीन शेत्रों का दोरा किया गुड़्दू ने भारती जन्ता पार्टी से लेकर शिवराज सिंग चोहान तक जोतिर आदित्ति सिंधिया पर इस दोरे के दोरां जम कर निशाना साधा प्रेमचंद गुड़्दू ने कहा कि जिस प्रकार से मद्रप्रदेश में भाजपा ने जन्ता की दोराच चुनी हुई सरकार को अस्थिर किया है जनता का वोट बेचा है इसी प्रकार राजस्थान में भी भाजपा और सचिन पालिक मिलकर जनता की द्वाराच चुनी हुई सरकार को गिराना चाते थे लिकिन भाजपा के मनसूबे कभी काम्याब नहीं होंगे तुलसी सिलावट ने सावेर की जनता के साथ धोका किया है सावेर ग्रामेर शेत्र की जनता तुलसी सिलावट को और भाजपा सरकार को सबक सिखाएगी कमला जी फिर से मुख्यमंत्री बनेंगे और भाजपा कारकरताओं पर भी जमकरन निशाना साधा प्रेंचंद गुड़ू के चंसंपर्क के दौरान कॉंग्रेस के कई वरिष्च कारकता मौजूद थे कि दौरान के ढूरीख से तन कंपूरी तरीक great & के दौरान का पूरी तरीकर के से वरिपाइड के उचे नगुंदू के था उसे जलावड ही कोने वाली है। अभी मंडी की उपाद्देख, जो सिटिंग उपाद्देख ये वो हमारे साथ आ है। तो ये जो जा रहे हैं, कॉंग्रेस चोट शोल की ये सब लिन्देबाज हैं। इनका बिजनेस है, इनका वेवसा है, वो तमाम सारे अभेज़ गारों में लिपते हैं। अभी मंत्री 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 बना दिया। प्रदेश कॉंग्रेस का अध्यक्ष बना दिया, उपू मुख मंत्री बना दिया। मेरा समान ने तिक कम उम्र में हैं। किसी भी नेताओं को इस तरीके का सम्मान नहीं मिला है।